बीजेपी को आप कवर करते हैं, राहुल गांधी जब भी विदेशी दौरे पे जाते हैं तो एक नई कंट्रोवर्सी शुरू हो जाती है। पिछली बार संसद नहीं चलने दिया था बीजेपी ने, पहली बार ऐसा हुआ था कि जो सत्ता पक्ष है उसने संसद नहीं चलने दिया था। इस बार फिर राहुल गांधी एक के बाद एक बयान दे रहे हैं। इस बार बीजेपी किस तरह से जवाब देगी राहुल गांधी के इन प्रहारों का जो विदेशों से दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी तो भगवान से ज्यादा जानते हैं, मुस्लिम लीग सेकुलर है, और साथ में कह रहे हैं कि विपक्षी कुनबा मजबूत हो रहा है, लोकतंत्र कमजोर हो रहा है। अब बीजेपी की स्ट्रेटेजी क्या होगी? वही पुराने वाली?
देखिए, जाहिर तौर पे राहुल गांधी की अगर बात करें तो 2017 से लेकर अभी तक पिछले 6 साल में विदेश की धरती पे कम से कम 8 बार बीजेपी वो सारा नंबर्स, जिस तरह प्रधानमंत्री ने अपने गालियों की लिस्ट कर्नाटक में निकाली थी कि 90 से ज़्यादा बार गाली दी गई है, उसी तरह बीजेपी ने राहुल गांधी के द्वारा विदेश में बोले गए शब्दों की भी शब्दावली रखी है। और पिछले 6 साल में 2017 में अमेरिका से ये शुरू हुआ था उनकी यात्रा के दौरान, और आज 2023 है, 8 बार कुल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार के मुद्दों को और भारत में लोकतांत्रिक व्यवस्था को लेकर बयान दिया है। जाहिर सी बात है बीजेपी पलटवार करती है। और पहले ये लगता था कर्नाटक चुनाव से पहले कि जितनी बार प्रधानमंत्री या मोदी को टारगेट किया जाए या उनकी सरकार को टारगेट किया जाए, ये एनडीए के लिए, बीजेपी के लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन कर्नाटक में लगा कि बहुत ज़्यादा इसका व्यक्तिगत लाभ या चुनावी लाभ नहीं मिलता है, क्योंकि प्रधानमंत्री ने कई बार उनको राहुल गांधी और Congress पार्टी के द्वारा दी जाने वाली गाली का जिक्र किया, लेकिन कर्नाटक में स्थिति अच्छी नहीं रही। लगभग दोगुने अंतर से Congress पार्टी वहां चुनाव जीती। लिहाजा अभी जो बयान Congress पार्टी की तरफ से rahulgandhi का जो बयान आया है IUML के बारे में, उसके बारे में बीजेपी का ये मानना है कि शुरू से राहुल गांधी खुद ये मानते हैं और Congress पार्टी मानती है कि 1980 से वो मुस्लिम अपीजमेंट की पॉलिटिक्स करते हैं और इससे मुसलमानों का कोई लाभ नहीं हुआ है आज तक। वो सिर्फ अपने वोट बैंक के खातिर ये करते हैं। और विदेश में बैठकर भी अभी जो बयान राहुल गांधी दे रहे हैं वो सिर्फ अपने वोट बैंक को बचाने के लिए, चूँकि कई सारी ऐसी रिपोर्ट्स हैं जहां ऐसा लगा है, चूँकि जैसा कि आपने कर्नाटक में देखा कि जितने मुस्लिम वोटों को लेने वाले हैं, अगर MIM की बात कर लें या आम आदमी पार्टी हो या दूसरे अपोजिशन के पार्टी जो हों, उनसे अलग होकर अगर एक मुश्त Congress पार्टी को मुसलमानों का वोट मिलता है तो Congress पार्टी चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करती है। और बीजेपी को लगता है, बीजेपी यही मानकर चल रही है कि इसी वजह से मुस्लिम वोट बैंक को अपने पास रखने के लिए वो IUML जैसे पार्टी, जिसे कहा जाता है कि जिन्ना के समय जिन्ना के मुस्लिम लीग के बाद ये बना था।
ठीक,
1947 में जिन्ना का मुस्लिम लीग खत्म कर दिया गया था। 1948 में जो उस वक्त इंडियन मुस्लिम लीग के तमिलनाडु के प्रेसिडेंट थे, यानी कि जिन्ना की पार्टी के प्रेसिडेंट तमिलनाडु के थे, उन्होंने IUML की नींव रखी थी और इसलिए पूरी तरह से मुस्लिमों की पार्टी है। बीजेपी ये मानती है। 3 सांसद उसके लोकसभा में है, 1 राज्यसभा में है। केरल में 15 विधायक हैं। तो वायनाड सीट पर चूंकि कर्नाटक में यूडीएफ के साथ उनका गठबंधन है, यानी Congress पार्टी की वो साझेदार है और जाहिर तौर पे वायनाड की सीट से राहुल गांधी चुनाव लड़े थे और जीते थे, उसमें आईयूएमएल ने उनका पूरा समर्थन किया था, इसलिए एक पॉलिटिकल कंपल्सन है राहुल गांधी के लिए आईयूएमएल को सेकुलर बताना और जाहिर तौर पर मुस्लिम।
ठीक है, देखना यह है क्योंकि पलटवार।